नमस्कार, आप देख रहे हैं The HD News और मैं हूं आप सभी के साथ शिवांगी अग्रवाल। बिहार विधान परिषद के दो सीटों पर होने वाले उपचुनाव की अधिसूचना जारी कर दी गई है। 11 से 18 जनवरी तक प्रमंडलीय आयुक्त के कार्यालय में उम्मीदवार जो है अपना नामांकन दाखिल पत्र को दाखिल कर पाएंगे। इसके साथ ही 19 जनवरी को इन नामांकन पत्रों की जांच होगी और 21 जनवरी को उम्मीदवार अपना नाम वापस ले पाएंगे। अगर चुनाव की स्थिति बनी और उम्मीदवारों का निर्विरोध निर्वाचन नहीं हुआ तो 28 जनवरी की सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक मतदान होगा। 28 जनवरी को ही शाम मतगणना भी होगी। बिहार में विधान परिषद की दो सीट खाली होने के कारण उपचुनाव कराया जा रहा है। सुशील कुमार मोदी और विनोद नारायण झा परिषद के सदस्य थे, लेकिन सुशील कुमार मोदी राज्यसभा चले गए और विनोद नारायण झा विधानसभा चुनाव जीत कर आए, जिसकी वजह से इनकी सीटें खाली हुई है। इन दिनों सीटों पर NDA के उम्मीदवार चुने जाने हैं, लेकिन अब तक बीजेपी और जेडीयू यह तय नहीं कर पाए हैं इन सीटों पर किस पार्टी के उम्मीदवार विधान परिषद जाएंगे। चर्चा है कि बीजेपी इन दोनों सीटों को सहयोगी दलों के लिए छोड़ सकती है। अगर ऐसा हुआ तो नीतीश कैबिनेट में शामिल दो मंत्रियों को प्राथमिकता के आधार पर विधान परिषद भेजा जा सकता है। जेडीयू के अशोक चौधरी और वीआईपी अध्यक्ष एवं मुकेश सहनी को परिषद का उम्मीदवार बनाया जा सकता है। माना जा रहा है कि मकर संक्रांति के बाद ही उम्मीदवार अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगे, क्योंकि खरमास को शुभ नहीं माना जाता है। अब देखना यह है कि बीजेपी अपनी सहयोगी पार्टी जेडीयू के लिए इन पदों को छोड़ती है कि नहीं, और अगर बीजेपी ऐसा करती है तो फिर जेडीयू इन पदों पर किसको उम्मीदवार चुनेगी। फिलहाल के लिए इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे एचडी न्यूज़ के साथ और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही आप हमारे Facebook पेज को भी लाइक एंड फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।